C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ बारह। हिन्द महासागर में छोटा सा हिंदुस्तान। पृष्ठ संख्या 128। यात्रा पर मैं दिल्ली से 15 जुलाई को बंबई यानी मुंबई से 16 जुलाई को और Nairobi से 17 जुलाई को मॉरिशस के लिए रवाना हुआ। इधर से जाते समय Nairobi यानी केनिया की दुनिया में मुझे एक रात और दो दिन ठहरने का मौका मिल गया। अतएव मन में ये लोभ जग गया कि मॉरिशस के भारतीयों और अफ्रीकियों से मिलने के पूर्व हमें अफ्रीका के शेरों से मुलाकात कर लेनी चाहिए। जहाज यानी विमान दूसरे दिन शाम को मिलने वाला था। अतएव हम जिस दिन Nairobi पहुँचे, उसी दिन National Park में घूमने को निकल गए। Nairobi का National Park Chidiyaghar नहीं है, शहर से बाहर बहुत बड़ा जंगल है, जिसमें घास अधिक, पेड़ बहुत कम हैं, लेकिन जंगल में सर्वत्र अच्छी सड़कें बिछी हुई हैं और पर्यटकों की गाड़ियाँ उन पर दौड़ती ही रहती हैं। हमारी गाड़ी को भी काफी देर तक दौड़ना पड़ा, मगर सिंह कहीं भी दिखाई नहीं पड़े। एक जगह सड़क पर दो मोटरें खड़ी थीं और उन पर तरह-तरह के बंदर और लंगूर चढ़े हुए थे। पर्यटक लोग इन बंदरों को कभी-कभी फल या बिस्कुट खाने को दे देते हैं, अतएव मोटर के रुकते ही बंदर उसे घेर लेते हैं। बड़ी दूरी तय करने के बाद या यूँ कहिए कि 10-20 मील के भीतर हर सड़क छान लेने के बाद हम उस जगह जा पहुँचे जहाँ सिंह उस दिन आराम कर रहे थे। वहाँ जो कुछ देखा वो जन्म भर कभी नहीं भूलेगा। कोई सात आठ सिंह लेटे या सोए हुए थे और उन्हें घेर कर आठ दस मोटरें खड़ी थीं। तुर्रा ये कि सिंहों को ये जानने की कोई इच्छा ही नहीं थी कि हमें देखने को आने वाले लोग कौन हैं। मोटरों और शीशे चढ़ाकर उनके भीतर बैठे लोगों की ओर सिंहों ने कभी भी Drishtipaat नहीं किया, मानो हम लोग तुच्छाति Tuchh हों और उनकी नजर में आने के योग्य बिल्कुल नहीं हों। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस। हम लोग वहाँ आधा घंटा ठहरे होंगे। इस बीच एक सिंह ने उठकर Jamhai ली, दूसरे ने देह को ताना, मगर हमारी ओर किसी भी सिंह ने नजर नहीं उठाई। हम लोग पेड़ पौधे और खरपात से भी बदतर समझे गए। इतने में कोई मील भर की दूरी पर हिरणों का एक झुंड दिखाई पड़ा, जिनके बीच एक जिराफ बिल्कुल बेवकूफ की तरह खड़ा था। अब दो जवान सिंह उठे और दो चल दिए। एक तो थोड़ा सा आगे बढ़कर एक जगह बैठ गया, लेकिन दूसरा घास के बीच छिपता हुआ मोर्चे पर आगे बढ़ने लगा।
हिरणों के झुंड ने ताड़ लिया कि उन पर सिंहों की नज़र पड़ रही है। अतएव वे चरना भूलकर चौकन्ने हो उठे। फिर ऐसा हुआ कि झुंड से छूटकर कुछ हिरन एक तरफ़ को भाग निकले, मगर बाकी जहाँ के तहां ठिठके खड़े रहे। बाकी हिरन ठिठके हुए इसलिए खड़े थे कि सिंह उन्हें देख रहे थे और सहज Pravatti हिरणों को ये समझा रही थी कि खतरा किसी भी तरफ़ भागने में हो सकता है। शिकार सिंह Suryaast के बाद किया करते हैं और शिकार वे झुंड का नहीं करते, बल्कि उस जानवर का करते हैं जो भागते हुए झुंड से पिछड़ जाता है। अब ये बात समझ में आई कि हिरण भागने को निरापद नहीं समझकर एक गोल में क्यों खड़े थे। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि मेरा रक्तचाप बढ़ रहा है। अतएव मैंने तय कर लिया कि अब घर लौटना चाहिए। Nairobi से मॉरिशस तक हम बीओएसी के जहाज़ में उड़े। जहाज़ Nairobi से चार बजे शाम को उड़ा और पाँच घंटों के निरंतर उड़ान के बाद जब वो मॉरिशस पहुँचा, तब वहाँ रात के लगभग दस बज रहे थे। रात थी, अंधेरा था, पानी बरस रहा था, मगर तब भी हमारे स्वागत में बहुत लोग खड़े थे। हवाई अड्डे के स्वागत का समा देखकर ये भाव जगे बिना नहीं रहा कि हम जहाँ आए हैं, वो छोटे पैमाने पर भारत ही है। मॉरिशस द्वीप भूमध्य रेखा से कोई 20 डिग्री दक्षिण और देशांतर रेखा 60 के बिल्कुल पास, किंतु उससे पश्चिम की ओर बसा हुआ है। मॉरिशस की लंबाई 29 मील और चौड़ाई कोई 30 मील है। पृष्ठ संख्या 130। वैसे पूरे मॉरिशस द्वीप का रकबा 720 वर्ग मील आंका जाता है। ये द्वीप हिन्द महासागर का मोती है। भारत समुद्र का सबसे खूबसूरत सितारा है। मॉरिशस वो देश है जिसका कोई भी हिस्सा समुद्र से 15 मील से ज़्यादा दूर नहीं है। मॉरिशस वो देश है जहाँ की जनसंख्या के सड़सठ प्रतिशत लोग भारतीय खानदान के हैं तथा जहाँ तिरपन प्रतिशत लोग हिंदू हैं। मॉरिशस वो देश है जिसकी राजधानी पोर्ट लुई की गलियों के नाम कलकत्ता, मद्रास, हैदराबाद और बंबई हैं तथा जिसके एक पूरे मोहल्ले का नाम काशी है। मॉरिशस वो देश है जहाँ बनारस भी है, गोकुल भी है और ब्रह्मस्थान भी। मॉरिशस वो देश है जहाँ माध्यमिक स्कूलों को कॉलेज कहने का रिवाज है।
इस पृष्ठ के मध्य भाग में मॉरिशस की एक खूबसूरत झील का दृश्य है, जिसके किनारे पर कई सारी किश्तियाँ भी हैं और इस द्वीप पर बहुत सारे हरे भरे पेड़ हैं।
चूँकि मॉरिशस के हिंदुओं में से अधिकांश बिहार और उत्तर प्रदेश के लोग हैं, इसलिए हिंदी का मॉरिशस में व्यापक प्रचार है। मॉरिशस की राजभाषा अंग्रेज़ी, किंतु संस्कृति की भाषा फ्रेंच है।
मगर जनता वहाँ क्रेओल बोलती है। क्रेओल का फ्रेंच से वही संबंध है जो संबंध भोजपुरी का Hindi से है। पृष्ठ संख्या 131। और क्रेओल के बाद मॉरिशस की दूसरी जनभाषा भोजपुरी को ही मानना पड़ेगा। प्राय सभी भारतीय भोजपुरी बोलते अथवा उसे समझ लेते हैं। यहाँ तक कि भारतीयों के पड़ोस में रहने वाले चीनी भी भोजपुरी बखूबी बोल लेते हैं। किंतु मॉरिशस की भोजपुरी शाहाबाद या सारन की भोजपुरी नहीं है। उसमें फ्रेंच के इतने संज्ञा पद घुस गए हैं कि आपको बार बार शब्दों के अर्थ पूछने पड़ेंगे। मॉरिशस में ऊख की खेती और उसके व्यवसाय को जो सफलता मिली है, भारतीयों के कारण मिली है। मॉरिशस की असली ताकत भारतीय लोग ही हैं। सारा मॉरिशस Krishi Pradhan द्वीप है, क्योंकि चीनी वहाँ का प्रमुख अथवा एकमात्र उद्योग है। किंतु भारतीय वंश के लोग यदि इस टापू में नहीं गए होते तो ऊख की खेती असंभव हो जाती और चीनी के कारखाने बढ़ते ही नहीं। भारत में बैठे बैठे हम ये नहीं समझ पाते कि भारतीय संस्कृति कितनी Pravatti और चिरायु है। किंतु मॉरिशस जाकर हम अपनी संस्कृति की Pranvatta का ज्ञान आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। मालिकों की इच्छा तो यही थी कि भारतीय लोग भी क्रिस्तान हो जाएँ, किंतु भारतीयों ने अत्याचार तो सहे, लेकिन प्रलोभनों को ठुकरा दिया। वे अपने धर्म पर डटे रहे और जिस द्वीप में भगवान ने उन्हें भेज दिया था, उस द्वीप को उन्होंने छोटा सा हिंदुस्तान बना डाला। ये ऐसी सफलता की बात है जिस पर सभी भारतीयों को गर्व होना चाहिए।
इस पृष्ठ के निचले भाग में मॉरिशस के एक सुंदर मंदिर का दृश्य है।
मॉरिशस के प्रत्येक प्रमुख ग्राम में Shivalaya होता है। मॉरिशस के प्रत्येक प्रमुख ग्राम में हिंदू तुलसीकृत रामायण अर्थात रामचरितमानस का पाठ करते हैं अथवा ढोलक और झांझ पर उसका गायन करते हैं। मॉरिशस के मंदिरों और शिवालयों को मैंने अत्यंत स्वच्छ और सुरम्य पाया। कितना अच्छा हो यदि हम भारत में भी अपने मंदिरों और Tirth स्थानों को उतना ही स्वच्छ और सुरम्य बनाना आरंभ कर दें, जितने स्वच्छ वे मॉरिशस में दिखाई देते हैं। भारत के पर्व त्योहार मॉरिशस में भी प्रचलित हैं, किंतु वर्ष का Saravshresth धार्मिक पर्व शिवरात्रि है। मॉरिशस के मध्य में एक झील है, जिसका संबंध हिंदुओं ने परियों से बिठा दिया है और उस झील का नाम अब परी तालाब हो गया है। परी तालाब केवल Tirth ही नहीं, दृश्य से भी पिकनिक का स्थान है। किंतु वहाँ पिकनिक पर जाने वाले लोग अपने साथ मांस मछली नहीं ले जाते, न अपवित्रता का वहाँ कोई व्यापार करते हैं। शिवरात्रि के समय सारे मॉरिशस के हिंदू Shwet vastra धारण करके कंधों पर कांवर लिए Juloos बांधकर परी तालाब पर आते हैं और परी तालाब का जल भरकर अपने अपने गाँव के Shivalaya को लौट जाते हैं तथा शिवजी को जल चढ़ाकर अपने घरों में प्रवेश करते हैं।
ये सारे कृत्य वे बड़ी ही भक्ति भावना और पवित्रता से करते हैं। सभी वयस्क लोग उस दिन उजली धोती, उजली कमीज और उजली Gandhi Topi पहनते हैं। हाँ, बच्चे हाफ़ पैंट पहन सकते हैं, लेकिन Gandhi Topi उस दिन उन्हें भी पहननी पड़ती है। परी तालाब पर लगने वाला ये मेला मॉरिशस के प्रमुख आकर्षणों में से एक है और उसे देखने को अन्य धर्मों के लोग भी काफ़ी संख्या में आते हैं। लेखक रामधारी सिंह दिनकर, पृष्ठ संख्या 133।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में बाईं ओर लिखा है, लेखक से परिचय, और दाईं ओर लेखक रामधारी सिंह दिनकर जी का चित्र है। नीचे लिखा है 1908 से 1974। लेखक से परिचय। आपने जो रोचक यात्रा वृतांत पढ़ा है, उसे Hindi के प्रसिद्ध लेखक रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। दिनकर की रचनाओं की विशेषता है भारत और भारत की संस्कृति। उनकी रचनाओं में वीरता, उत्साह और देश प्रेम का भाव अधिक है। स्वतंत्रता मिलने के बाद भी भारत का गौरव गान उनकी रचनाओं का विषय बना रहा। उन्होंने आप जैसे बच्चों के लिए भी पुस्तकें लिखी हैं, जैसे मिर्च का मजा, पढ़क्कू की सूझ और सूरज का ब्याह आदि।
पाठ से आइए अब हम इस पाठ को थोड़ा और निकटता से समझ लेते हैं। यहाँ दी गई गतिविधियाँ इस कार्य में आपकी सहायता करेंगी। आइए इन गतिविधियों को पूरा करते हैं। मेरी समझ से क, यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, हिरण समूह में क्यों खड़े थे? एक, भागने पर उन्हें सिंह के आक्रमण का डर था। दो, वे भाग चुके हिरणों के लौटने की प्रतीक्षा में थे। तीन, वे बीच खड़े असावधान जिराफ की रक्षा कर रहे थे। या चार, सिंह उनसे उदासीन थे, अतः उन्हें कोई खतरा नहीं था। अब आप सटीक उत्तर के सामने तारा बनाइए। दो, मॉरिशस छोटे पैमाने पर भारतवर्ष ही है। कैसे? गन्ने की खेती अधिकतर भारतीयों द्वारा की जाती है। अधिकतर जनसंख्या भारत से जाने वालों की है। सभी भारतवासी परी तालाब पर एकत्रित होते हैं। भारत की बहुत सी विशेषताएँ वहाँ दिखाई देती हैं। ख, अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने। पृष्ठ संख्या 133।
पंक्तियों पर चर्चा। पाठ में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए।
भारत में बैठे-बैठे हम ये नहीं समझ पाते कि भारतीय संस्कृति कितनी प्राणवती और चिरायु है, किंतु मॉरिशस जाकर हम अपनी संस्कृति की Pranvatta का ज्ञान आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। सोच विचार के लिए इस यात्रा वृतांत को एक बार फिर से पढ़िए और इनके बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क Nairobi का National Park Chidiyaghar नहीं है। National Park और Chidiyaghar में क्या अंतर है? ख हम लोग पेड़ पौधे और खरपात से भी बदतर समझे गए। वे कौन थे जिन्होंने लेखक और अन्य लोगों को पेड़ पौधों और खरपात से भी बदतर समझ लिया था? उन्होंने ऐसा क्यों समझ लिया था? ग मॉरिशस की असली ताकत भारतीय लोग ही हैं। पाठ में इस कथन के समर्थन में कौन सा तर्क दिया गया है? घ उस द्वीप को उन्होंने छोटा सा हिंदुस्तान बना डाला। भारत से गए लोगों ने मॉरिशस को हिंदुस्तान जैसा कैसे बना दिया है?
मिलकर करें मिलान। पाठ में से कुछ शब्द चुनकर स्तंभ एक में दिए गए हैं। उनसे संबंधित वाक्य स्तंभ दो में दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और रेखा खींचकर शब्दों का मिलान उपयुक्त वाक्यों से कीजिए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट, पुस्तकालय या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। पृष्ठ संख्या 135। इस पृष्ठ पर एक तालिका दी गई है। तालिका के दो भाग हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ एक के नीचे लिखा है एक अफ्रीका, दो Nairobi, तीन रक्तचाप, चार बी ओ ए सी, पाँच भूमध्य रेखा, छह देशांतर रेखा, सात तुलसीदास, आठ क्रेओल, नौ कांवर। और स्तंभ दो के नीचे लिखा है एक, ये अफ्रीका महाद्वीप के एक देश केन्या की राजधानी है। दो, ये श्री राम के जीवन पर आधारित अमर ग्रंथ रामचरितमानस लिखने वाले कवि का नाम है। तीन, ये एशिया के बाद दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप है। चार, ये रक्त वाहिनियों अर्थात नसों में बहते रक्त द्वारा उनकी दीवारों पर डाले गए दबाव का नाम है। पाँच, ये दो भाषाओं के मिलने से बनी नई भाषा का नाम है। छह, ये ब्रिटिश ओवरसीज एयरवेज कॉरपोरेशन नाम का छोटा रूप है। ये एक बहुत पुरानी विदेशी विमान कंपनी थी। सात, ये पृथ्वी के चारों ओर एक काल्पनिक वृत्त है जो पृथ्वी को दो भागों में बांटता है, उत्तरी भाग और दक्षिणी भाग।
आठ, ये बाँस का एक मज़बूत डंडा होता है, जिसे कांवर या बहंगी भी कहा जाता है, जिसके दोनों सिरों पर बंधी हुई दो टोकरियों या छीकों में यात्री गंगा जल या अन्य वस्तुएँ भरकर ले जाते हैं। नौ, ये ग्लोब पर उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाने वाली काल्पनिक रेखाएँ हैं। ये उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाती हैं। अब आप स्तंभ एक का स्तंभ दो के साथ उचित मिलान कीजिए। पृष्ठ संख्या 136।
यात्रा वृतांत की रचना। इतने में कोई मील भर की दूरी पर हिरणों का एक झुंड दिखाई पड़ा। अब दो जवान सिंह उठे और दो ओर को चल दिए। एक तो थोड़ा सा आगे बढ़कर एक जगह बैठ गया, लेकिन दूसरा घास के बीच छिपता हुआ मोर्चे पर आगे बढ़ने लगा। इन वाक्यों को पढ़कर ऐसा लगता है मानो हम लेखक की आँखों से स्वयं वो दृश्य देख रहे हैं, मानो हम स्वयं भी उस स्थान की यात्रा कर रहे हैं जहाँ का वर्णन लेखक ने किया है। ये इस यात्रा वृतांत की एक महत्वपूर्ण विशेषता है। यदि आप इस यात्रा वृतांत को थोड़ा और ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको और भी बहुत सी विशेषताएँ पता चलेंगी। इस पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और इसकी रचना पर ध्यान दीजिए। आपको जो विशेष बातें दिखाई दें उन्हें आपस में साझा कीजिए और लिख लीजिए। जैसे लेखक ने बताया है कि वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे और कब पहुँचा।
अनुमान या कल्पना से अपने समूह में मिलकर चर्चा कीजिए। क, मॉरिशस वो देश है जहाँ बनारस भी है, गोकुल भी है और ब्रह्म स्थान भी। मॉरिशस में लोगों ने गली मोहल्लों के नाम इस तरह के क्यों रखे होंगे? ख, कोई सात आठ सिंह लेटे या सोए हुए थे और उन्हें घेर कर आठ दस मोटरें खड़ी थीं। आपने पढ़ा कि केन्या का राष्ट्रीय पार्क पर्यटकों से भरा रहता है। पर्यटक जंगली जानवरों को घेरे रहते हैं। क्या इसका उन पशुओं पर कोई प्रभाव पड़ता होगा? अपने उत्तर के कारण भी बताइए। संकेत, राष्ट्रीय पार्क के बंदरों, सिंहों का व्यवहार भी बदल गया है। ग, हिरणों का एक झुंड दिखाई पड़ा जिनके बीच एक जिराफ बिल्कुल बेवकूफ़ की तरह खड़ा था। सिंहों के आसपास होने के बाद भी जिराफ क्यों खड़ा रहा होगा? घ, मॉरिशस के मध्य में एक झील है जिसका संबंध हिंदुओं ने परियों से बिठा दिया है और उस झील का नाम अब परी तालाब हो गया है। उस झील का नाम परी तालाब क्यों पड़ा होगा? पृष्ठ संख्या 137।
अंगा, आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि लगभग 50 साल पहले परी तालाब का नाम बदलकर गंगा तालाब कर दिया गया है। मॉरिशस के लोगों ने ये नाम क्यों रखा होगा?
शब्दों की बात। यहाँ शब्दों से जुड़ी कुछ गतिविधियाँ दी गई हैं। इन्हें करने के लिए आप शब्दकोश, पुस्तकालय, अपने शिक्षकों और साथियों की सहायता भी ले सकते हैं। संज्ञा के स्थान पर क हिरणों ने ताड़ लिया कि उन पर सिंहों की नज़र पड़ रही है, अतएव वे चरना भूलकर चौकन्ने हो उठे। इस वाक्य में उन शब्द और वे शब्द रेखांकित हैं। इन पंक्तियों में रेखांकित शब्दों पर ध्यान दीजिए। इन वाक्यों में ये शब्द किन के लिए उपयोग किए गए हैं? ये शब्द हिरणों के लिए उपयोग में लाए गए हैं। आप जानते ही हैं कि हिरण यहाँ एक संज्ञा शब्द है। जो शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर उपयोग में लाए जाते हैं, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। अब यहाँ दिए गए वाक्यों में सर्वनाम शब्दों को पहचानिए और उनके नीचे रेखा खींचिए। एक, हाँ, बच्चे हाफ़ पैंट पहन सकते हैं, लेकिन Gandhi Topi उस दिन उन्हें भी पहननी पड़ती है। दो, भारतीयों ने अत्याचार तो सही, लेकिन प्रलोभनों को ठुकरा दिया। वे अपने धर्म पर डटे रहे और जिस द्वीप में भगवान ने उन्हें भेज दिया था, उस द्वीप को उन्होंने छोटा सा हिंदुस्तान बना डाला। ख, यहाँ दिए गए दोनों वाक्यों को सर्वनाम की जगह संज्ञा शब्द लगाकर लिखिए।
पहचान पाठ के आधार पर आपने इस यात्रा वृत्तांत में तीन देशों के नाम पढ़े हैं, भारत, केन्या और मॉरिशस। पुस्तकालय या कक्षा में उपलब्ध मानचित्र पर भारत को तो आप सरलता से पहचान ही लेंगे। पाठ में दी गई जानकारी के आधार पर बाकी दोनों देशों को पहचानिए। पृष्ठ संख्या 138।
पाठ से आगे आपकी बात। क, वहाँ जो कुछ देखा वो जन्म भर कभी नहीं भूलेगा। क्या आपने कभी ऐसा कुछ देखा, सुना या पढ़ा है जिसके बारे में आपको लगता है कि आप उसे कभी नहीं भूल सकेंगे? उसके बारे में अपने समूह में बताइए। ख, हमें अफ्रीका के शेरों से मुलाकात कर लेनी चाहिए। मुलाकात शब्द का अर्थ है मिलना, लेकिन यहाँ मुलाकात शब्द का भाव है शेरों को पास से देखना। इसके लिए अपनी आँखों से देखना, सजीव देखना, भेंट करना आदि शब्दों का प्रयोग भी किया जाता है। अपनी बात को और अधिक सुंदर और अनोखा रूप देने के लिए शब्दों के इस प्रकार के प्रयोग किए जाते हैं।
आपने अब तक किन-किन पशु पक्षियों से मुलाकात की है? वो मुलाकात कहाँ हुई थी, बताइए। ग। ये ऐसी सफलता की बात है जिस पर सभी भारतीयों को गर्व होना चाहिए। आपको किन-किन बातों पर गर्व होता है, बताइए। संकेत, ये बातें आपके बारे में हो सकती हैं, आपके परिवार के बारे में हो सकती हैं और किसी अन्य व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी आदि के बारे में भी हो सकती हैं।
कक्षा और घर की भाषाएँ। प्राय सभी भारतीय भोजपुरी बोलते अथवा उसे समझ लेते हैं। यहाँ तक कि भारतीयों के पड़ोस में रहने वाले चीनी भी भोजपुरी बखूबी बोल लेते हैं। भारत एक बहुभाषी देश है। भारत में लगभग सभी व्यक्ति एक से अधिक भाषाएँ बोल या समझ लेते हैं। आप कौन-कौन सी भाषाएँ बोल समझ लेते हैं? आपके मित्र कौन-कौन सी भाषाएँ बोल समझ लेते हैं? इसके बारे में यहाँ दी गई तालिका को पूरा कीजिए। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस।
इस पृष्ठ पर चार विभिन्न स्तंभ हैं, जिनके शीर्षक हैं क्रम संख्या, मैं जिन भाषाओं को बोल समझ लेता या लेती हूँ। तीसरे स्तंभ का शीर्षक है मेरे मित्र जिन भाषाओं को बोल समझ लेते हैं। और चौथे स्तंभ का शीर्षक है मेरे परिजन जिन भाषाओं को बोल समझ लेते हैं। इन शीर्षकों के अनुसार इनके नीचे दिए गए रिक्त स्थानों को भरिए और ये भी बताइए कि कुल संख्या कितनी हुई। संकेत, इस तालिका को पूरा करने के लिए आपको अपने मित्रों और परिजनों से पूछताछ करनी होगी। पहले भाषाओं के नाम लिखने हैं, बाद में उन नामों को गिनकर उनकी कुल संख्या लिखनी है।
प्रशंसा या सराहना विभिन्न प्रकार से। ये द्वीप हिन्द महासागर का मोती है। भारत समुद्र का सबसे खूबसूरत सितारा है। इस पाठ में लेखक ने मॉरिशस की सराहना में ये वाक्य लिखा है। सराहना के लिए दिनकर ने द्वीप की तुलना मोती और तारे से की है। किसी की सराहना अनेक प्रकार से की जा सकती है। आप यहाँ दी गई तालिका को पूरा कीजिए। पहले नाम लिखिए, फिर इनकी प्रशंसा में एक एक वाक्य लिखिए। शर्त यह है कि प्रत्येक बार अलग तरह से प्रशंसा करनी है। पृष्ठ संख्या 140।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में तीन स्तंभ हैं। पहले स्तंभ में अलग-अलग शब्द लिखे हैं, जैसे स्वयं, परिजन, शिक्षक, मित्र, पशु, स्थान।
सब्जी और पेड़, ये विभिन्न पंक्तियों द्वारा विभाजित हैं। दूसरे स्तंभ का शीर्षक है नाम, यानी आपको इन अक्षरों को पहचानते हुए इनके नाम दूसरे स्तंभ में लिखने हैं और इन्हीं अक्षरों को पहचानते हुए तीसरे स्तंभ में लिखना है प्रशंसा या उसके प्रति अपनी सराहना का वाक्य। चित्रात्मक सूचना, इन्फोग्राफिक्स। यहाँ दिए गए चित्र को समझिए। इसमें चित्रों के साथ-साथ बहुत कम शब्दों में कुछ जानकारी दी गई है। इसे चित्रात्मक सूचना कहते हैं।
पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है, जिसके बीचों बीच कुछ महिलाएँ और पुरुष के चित्र हैं। साथ ही तिरंगा झंडा बना है। साथ ही यहाँ पर मॉरिशस के पहले प्रधानमंत्री शिवसागर राम गुलाम का चित्र भी है। चित्र के सबसे ऊपर लिखा है, साल 1834 में 2 नवंबर को एटलस नाम का जहाज़ भारतीय मजदूरों को लेकर मॉरिशस पहुँचा था, जिसे वहाँ पर अप्रवासी दिवस यानी इंडियन अराइवल डे के रूप में मनाया जाता है। इस चित्र का शीर्षक है, जब मॉरिशस में गूंजा जय हिंद। यहाँ पर कुछ जानकारियाँ दी गई हैं, जैसे मॉरिशस में भारतीय मूल के लोगों की आबादी देश में अड़सठ प्रतिशत से भी ज़्यादा है। ब्रिटिश शासक गन्ने के खेतों में काम करने के लिए भारतीय मजदूरों को वहाँ ले गए थे। यही वजह है कि मॉरिशस की संस्कृति में भोजपुरी गीतों और Hindi फ़िल्मों का खास योगदान है। इनमें से ज़्यादातर बिहार के थे, लेकिन तमिल, तेलुगु और मराठियों की तादाद भी अच्छी खासी थी। मॉरिशस के पहले प्रधानमंत्री शिवसागर राम गुलाम भी भारतीय मूल के थे। पृष्ठ संख्या 141।
क, इस चित्रात्मक सूचना के आधार पर मॉरिशस के बारे में एक अनुच्छेद लिखिए। ख, अपनी पसंद के किसी विषय पर इसी प्रकार की चित्रात्मक सूचना की रचना कीजिए, जैसे आपका विद्यालय, कोई विशेष दिवस, आपके जीवन की कोई विशेष घटना आदि। संकेत, ये कार्य आप अपने समूह में मिलकर कर सकते हैं। इसके लिए आप किसी कागज पर चित्र चिपका सकते हैं और सूचना को कलात्मक रूप से कम शब्दों में लिख सकते हैं। चित्र बनाए भी जा सकते हैं। आप ये कार्य कंप्यूटर या मोबाइल फोन की सहायता से भी कर सकते हैं।
हस्ताक्षर। आप जानते ही हैं कि ये पाठ Hindi के प्रसिद्ध लेखक रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। वे अपने नाम को कुछ इस प्रकार लिखते थे।
यहाँ पर एक आयताकार आकृति है, जिस पर रामधारी सिंह दिनकर के हस्ताक्षर हैं। अपनी पहचान प्रकट करने के लिए अपने नाम को किसी विशेष प्रकार से लिखने को हस्ताक्षर कहते हैं। हस्ताक्षर का प्रयोग व्यक्ति को जीवन भर अनेक कार्यों के लिए करना होता है। आपके विद्यालय में भी आपसे हस्ताक्षर करवाए जाते होंगे। आप प्रार्थना पत्रों के अंत में भी अपने हस्ताक्षर करते होंगे। हो सकता है अभी आपने हस्ताक्षर निर्धारित ना किए हों। यदि नहीं भी किए हैं तो कोई बात नहीं। आप चाहें तो आज से भी अपने हस्ताक्षर निर्धारित कर सकते हैं। यहाँ दिए गए स्थान पर अपने हस्ताक्षर पाँच बार कीजिए। ध्यान रखें कि आपके हस्ताक्षर एक जैसे हों, अलग-अलग ना हों। यहाँ पर एक आयताकार आकृति है जिसमें आपने अपने हस्ताक्षर करने हैं। पृष्ठ संख्या 142।
पत्र। यहाँ दिनकर का लिखा एक पत्र दिया जा रहा है। इसे पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पत्र पढ़कर यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपने समूह में मिलकर खोजिए। पत्र है, नई दिल्ली आठ सात सड़सठ। मान्यवर चतुर्वेदी जी, आपका कृपा पत्र मिला। मेरा स्वास्थ्य इधर बहुत गिर गया है और संयम के बावजूद तेजी से सुधर नहीं रहा है। मेरा चित्त अभी भी दबा हुआ है। ऐसी अवस्था में मैंने दो सप्ताह के लिए मॉरिशस जाना स्वीकार कर लिया है। पंद्रह जुलाई को प्रस्थान करना है, लौटना शायद पाँच अगस्त तक हो। आपके आशीर्वाद की कामना करता हूँ। आपका दिनकर, सफदरजंग लेन, नई दिल्ली। क, पत्र किसने लिखा है? ख, पत्र किसे लिखा गया है? ग, पत्र किस तिथि को लिखा गया है? घ, पत्र किस स्थान से लिखा गया है? अंग, पत्र पाने वाले के नाम से पहले किस शब्द का प्रयोग किया गया है? च, पत्र लेखक ने अपने नाम से पहले अपने लिए क्या शब्द लिखा है?
उलझन सुलझाओ। क, जहाज Nairobi से चार बजे शाम को उड़ा और पाँच घंटों की निरंतर उड़ान के बाद जब वो मॉरिशस पहुँचा तब वहाँ रात के लगभग दस बज रहे थे। पृष्ठ संख्या 143। जहाज Nairobi से शाम चार बजे उड़ा तो उसे पाँच घंटों की उड़ान के बाद रात नौ बजे मॉरिशस पहुँचना चाहिए था, लेकिन वो पहुँचा लगभग दस बजे। क्यों?
आप इसका कारण पता करने के लिए अपने शिक्षकों या इंटरनेट की सहायता ले सकते हैं। ख, यहाँ दो घड़ियों के चित्र दिए गए हैं। एक घड़ी भारत के समय को दिखा रही है, दूसरी घड़ी दिखा रही है कि उसी समय मॉरिशस में कितने घंटे और मिनट हुए हैं। इन घड़ियों के अनुसार यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर दो घड़ियों के चित्र हैं। पहली घड़ी के नीचे लिखा है भारत में घड़ी और उसमें समय दर्शाया गया है पांच बजकर बीस मिनट। दूसरी घड़ी के नीचे लिखा है मॉरिशस की घड़ी और इसमें समय दर्शाया गया है चार बजने में दस मिनट। भारत में क्या समय हुआ है? मॉरिशस में क्या समय हुआ है? मॉरिशस और भारत के समय में कितने घंटे और मिनट का अंतर है? सूर्योदय भारत में पहले होगा या मॉरिशस में? जिस समय भारत में दोपहर के 12 बजे होंगे, उस समय मॉरिशस की घड़ियां कितना समय दिखा रही होंगी?
आज की पहेली। आज हम आपके लिए एक अनोखी पहेली लाए हैं। यहाँ एक वाक्य दिया गया है। आपको पता करना है कि इसका क्या अर्थ है।
पृष्ठ संख्या 144।
वाक्य है, येला मालथ येला घौलश। मेरा आगे रिक्त स्थान है। संकेत क ख।
खोजबीन के लिए यहाँ दी गई रचनाओं को पुस्तक में दिए गए क्यूआर कोड की सहायता से पढ़ें, देखें व समझें। चांद का कुर्ता, मिर्च का मजा, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की जीवनी और हिमालय के पर्वतीय प्रदेश की मनोरम यात्रा।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्यपुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.